बाजबा दुबारा आ गई तो सबसे पहले इलाज तुम्हारा और मेरा होना याद रख लेना बाद यह हमीशा गेरा है आतो तो भाई डर लगता है इन से इनका कुछ पता नहीं है यह तो मुख्यमंत्री को जेल में डाल दे वीडियो में जिस शक्स को आपने बोलते हुए सुना उनका नाम है इमरान मसूद लोगसबा चुनाओ में यूपी की सहरनपुर सीट से कॉंग्रेस प्रत्याशी बनाय गए है प्रत्याशी बनाय जाने के बाद इमरान मसूद लगाता जनसबा कर रहे है लोगों के 20 जाकर बीजेपी को हराने की अपील कर रहे है ऐसे ही एक जनसबा में इमरान पहुँचे थे इस दोरान उन्होंने वो कह दिया है जिसके बाद अब वो खुद परिशानी में घिर गए है दरसल इमरान मसूद चुनाओी जनसबा को संबोधित कर रहे थे पहले इमरान मसूद का वो बयान सुनिए जो सुशल मीडिया पर बहुत तेजी से वाइरल हो रहा है यह भी शाब बोल रहा है यह जितनी मजबूत आवाजे हैं सारी खामोश ऐसे ही नहीं की जा रही कोई बोलने वाला नहीं बचे वीडियो वाइरल हुआ तो इमरान मसूद ने फिर एक बयान दिया मीडिया के कैमरे पर अपने वाइरल हो रहे वीडियो पर उन्होंने कहा कि डर लगता है इन्होंने मुखे मंतरी को उठा कर बंद कर दिया अब लोगों को बोलते हुए डर लगने लगा है युम्रान मसूद का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ तो बीजेपी ने से मुद्दा बना लिया इसे लेकर बीजेपी चुनाव आयोग पहुँच गई भाजपा के लखनो मुख्याले ने इम्रान के बयान को लेकर चुनाव आयोग से शिकायत की है शिकायत में बीजेपी ने इम्रान मसूद पर जनसभा में वर्ग विशेज को भड़काने का आरोप लगाया है वहीं इम्रान के बयान यूपी के डिप्टी सीएम केशव मौरे ने कहा कि ये बयान देकर वोट तलाश रहे हैं इससे वोट नहीं मिलेगा भाजपा का कमल खिलेगा